नमस्कार, india home made में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं gajar matar ki sabji. ये सब्ज़ी स्वाद में भी अच्छी होती है और सेहत में भी, और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। तो चलिए आज बनाते हैं gajar matar ki sabji. यहाँ पे मैंने धीमी आंच पे कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी है। अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। आप चाहें तो इसे रिफाइंड ऑयल या देसी घी में भी बना सकते हैं। तेल हमारा यहाँ हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे तड़के के लिए जीरा। जीरा हमारा यहाँ हल्का भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पे प्याज को भी अच्छी तरीके से बारीक काट के इस्तेमाल करना है। अब लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज को अच्छी तरीके से यहाँ पे भून लेंगे। प्याज को भी यहाँ अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पे प्याज को पकाने के लिए हल्का सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे तीखी वाली हरी मिर्चें। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ज़्यादा तीखी वाली हरी मिर्चों का इस्तेमाल किया है, क्योंकि गाजर की मटर की सब्ज़ी में थोड़ी सी मिठास ज़्यादा होती है। आप चाहें तो कम तीखी वाली हरी मिर्चों का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज हमारे यहाँ पे अच्छी तरीके से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे ताज़ा धुली हुई हरी मटर। साथ ही इसमें डालेंगे गाजर। गाजर को मैंने छील के अच्छी तरीके से धुल के इसके टुकड़े कर लिए हैं। बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं रखने हैं। आप चाहें तो इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरीके से सब्ज़ी को भी यहाँ पे भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। यहाँ पे मैंने घर का पिसा मसाला लिया है, साथ ही लिए हल्दी और साथ में नमक स्वाद अनुसार। आप अपनी सब्ज़ी में जो भी मसाला इस्तेमाल करते हो घर पे, वो आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें हमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है कलर के लिए, क्योंकि gajar matar ki sabji का जो कलर होता है, गाजर का जो कलर होता है, वो बहुत ही प्यारा लाल कलर होता है। तो हमें कोई भी कलर के लिए कश्मीरी लाल डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। अच्छे तरीके से सब्जियों को मसालों के साथ भून लेना है। आप चाहे तो मैंने यहाँ पे इसे कढ़ाई में बनाया है, आप चाहे तो इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। अगर आप इसे प्रेशर कुकर में बना रहे हो तो इसे पकाने के लिए प्रेशर कुकर में हाई फ्लेम पे एक सीटी आने पर तीन से चार मिनट बाद कुकर का ढक्कन खोल देना है। प्रेशर कुकर में ये सब्ज़ी जल्दी पक जाएगी और कढ़ाई में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। तो अब थोड़ी देर के लिए इसे ढक के धीमी आंच पे पकाएंगे। तो सब्ज़ी को एक बार अच्छी तरीके से चला लेते हैं। यहाँ पे सब्ज़ियाँ हमारी पकना शुरू हो गई हैं। सब्ज़ी यहाँ पे काफ़ी हद तक नरम हो गई है और सब्ज़ी ने पानी भी छोड़ दिया है। अच्छी तरीके से इसे चलाते हुए थोड़ी देर के लिए इसे और धीमी आंच पे ढक के पकाएंगे।
तो फिर से एक बार इसे ढक देते हैं। एक बार फिर से सब्ज़ी को अच्छी तरीके से चला लेते हैं। सब्ज़ी हमारी यहाँ पे काफ़ी हद तक पक चुकी है। बस थोड़ी सी कसर इसमें और बाकी है तो दो से तीन मिनट के लिए इसे फिर से धीमी आंच पर ढक के पकाएँगे। तो यहाँ पे सब्ज़ी हमारी पककर तैयार है। सब्ज़ी को बनाने में मैंने बहुत ही कम मसालों का इस्तेमाल किया है। आप भी इसी तरह से इस सब्ज़ी को बनाकर देखिएगा, बहुत ही अच्छी gajar matar ki sabji बनकर तैयार होगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। अगर आप इस सब्ज़ी को प्रेशर कुकर में बनाते हो तो कढ़ाई की बजाय और जल्दी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारी gajar matar ki sabji बहुत ही अच्छी तरीके से बनकर तैयार हुई है। बहुत ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं किया है और स्वाद में बहुत ही अच्छी है ये सब्ज़ी। तो यहाँ पे gajar matar ki sabji हमारी बनकर तैयार है।